इक इनाटे कोटी दी पोट्सवं मुख्य अथिदी विश्व हिंदू परिशत अंतर जातिया कारियार जेक्षलू स्री प्रेविन प्रकाडियागार ने प्रसंगिन चवल सिंदिका कोर्दु नाम मंच पर विराजमान परम पुझनिय स्री राम चंद्र जियर स्वामी श्रीमन नारायन मुर्ती जी यहां का कारिकम का आयोजन करने वाले नरेंदर चोधरी जी विश्वंदू परिशत के स्टेट प्रेस्डेंट रामा राजु जी और यह कोटी दिपक के कार्तिक मास के परों में उपस्थी सभी मातार बंदू हो किसी व्यक्ति को पूछा जाए कि आपको सबसे प्रिय क्या है कोई कहेगा पैसाग कोई कहेगा पदप्रतिष्ठा पर मैं कहूंगा कि पुरी दुनिया की संपती दे दू आपका प्राण खींचलू भारत का अमेरिका का प्राइम मिनिस्टर बना दू आपका प्राण खींचलू तो व्यक्ति कहेगा कि प्राइम मिनिस्टर नहीं बनना है मुझे प्राण चाहिए संपती नहीं चाहिए मुझे प्राण चाहिए उनका आर्थ है कि संपती से भी ज़्यादा प्रिय प्राण है मेरा प्रस्टन है प्राण से भी ज़्यादा प्रिया क्या है तो हमारे सास्त्रों ने कहा है प्राण से भी ज़्यादा प्रिया हमें हमारा धर्म है धर्म प्राणों से भी प्रिया क्यों है तो ऐसी दुनिया में कोई चीज हो सकती है जो हमारी सभी इच्छाये पूरी करे हमारी इच्छाये कौन सी है मुझे धन मिले, नौकरी मिले, व्यवसाई मिले संपती मिले पुत्र पुत्री अच्छा परिवार पदप्रतिष्टा मिले यस मिले, आरोग्य मिले सास्त्रों की भाषा में मेरी पुत्रेशना परिवार की चापुरी हो मेरी वित्तेशना मेरी धन की चापुरी हो मेरी लोकेशना पदप्रतिष्टा की चापुरी हो तो sentence to sentence Translation then sentence to sentence मेरी वित्तेशना धन की चापुरी हो मेरी भगवान की प्राप्ति की इश्वरेच्छा पुरी हो या मानव जीवन की इच्छाए है प्रपंचन लो अंदरिनी मी कनिटी कंटे इस्टमय ने देमिटी अनि प्रेश्णिंचिन अप्डू अंदरू डब्बू अनि कीर्थी अनि गानी चेबुतारू अईते ने नडगुत्तुनाणू यवरिन्एना मीकु कावलिसन अंता डब्बू नीच्ची कावलिसन अंता कीर्थी निच्ची मीमलनी मन देशानिको अमेरिकाको प्रधानमंद्री ने चेसी अधें प्राणा कान्टे विलुवैने देना प्रश्ना, धर्ममें प्राणां कान्टे विलुवैने अन्न देन दानिके समाधानम शास्त्रों की भाषा में उनके लिए और दो सब्दों को प्रयोग किया अर्थ और काम हिंदू धर्म ने धन संपती पद प्रतिष्टा वैभाव का इनकार नहीं किया है इसले चार पुरुषो आर्थ में हमने अर्थ और काम की भी बात की है भारतिय संस्कृति लो नालुगु पुरुषार्थाल लो अर्थमू अंटे मनमु धनमु रूपनलो कीर्ति रूपनलो पुंदेट वाण्टी आनुभोवमू अलागे कामम मनकोरिकलू तीरडम इवन्नी कुडा भारतीय समस्कुरिते लो मानव जीवितानी समग्रंगा चूसे समस्कुरिते गनुका धर्म अर्थ कामा मोक्षालू नालू गिंटी लोनू अर्थ कामालनू कूडा मिलितन चेडन जरगिंदी अर्थ काम देता है हमारी लोकेशना पुरी करता है हमारी वितेशना पुरी करता है हमारी पुत्रेशना पुरी करता है और हमें चायतो इश्वर की प्राप्ती करवाता है इसले धर्म हमें प्राणों से भी प्रिय है हमने सुना होगा कि धर्म हमें भगवान की प्राप्ति करवाता है आज में कहरा हों कि धर्म भगवान की प्राप्ति तो करवाता है धर्म हमारे जीवन में भोतिक अर्थकाम धन्धान ने यग आरोशय प्रतिष्ठा भी देता है कैसे? यला गंटे? हमारा मानव जीवन हमारे अनेक पूर्वजनमों के करमों के आधार पर है यदी करम में गरबडी हो गई तो दारिद्र मिलेगा रोग मिलेगा परिवार में दुख मिलेगा यदी कोई मेरे सभी पूर्वजनम के बूरे करमों का नाश करने का रास्ता बताए और उस रास्ते पर चलकर में पूर्वजनम के सभी बूरे करमों का नाश करदू तो मुझे इस जीवन में धरधान ने यस आरोग्य मिलेगा अर्थ और काम मिलेगा अर्थमों काममों प्राप्तिस तुन्दी हिंदु धर्म क्या है साइंस का नाम हिंदु धर्म है गतन लो मननं चेसिन पापकर्मल निंटिनी नाशनन चेसी इजन्मलो मनको धनाननी धान्याननी कीर्तिनी कुटुमब सौख्याननी इवगली गेटु वन्टी एकईक विज्ञान शास्तरम एकईक साइन्से हिन्दू धर्मम धर्मान निच्चिंद एवरू धर्मान निच्चिंद इस्वयंगा भगवंतुडे भगवंतुड धर्मान एंदु कि चड़ू एंदु कंटे पुट्टिन प्रती उककडू दुखान निपोंद गुड़ दनी ना काली के मुल्लु गुच्कून दनु कोंडे आँख में पानी आता है आप मुझे लड्डू दिखाते हो मीरु नाकू लड्डू नु चूपिस्ते मेरे मुह में पानी आता है ना नोर उरुत्तुंदी मेरा मानव शरीर एक है ना मानव शरीर मंता वोकटे पाव में काट आँख में पानी सामने लड़ू मुह में पानी येसा क्यों? तो उनका उत्तर डॉक्टर प्रवीन तोगडिया नाम का सर्जन देगा प्रवीन तोगडिया कहेगा कि मानव शरीर में करोडू नर्व सिस्टीम है पाउ में काटा लगता है पेइन नर्व सिस्टीम एक्टिवेट होती है ब्रेन को कनेक्ट करके आँख से कनेक्ट करती है इसलिए आख में पानी आख लड़ू देखता है आख से नर्व सेंटर ब्रेन को कनेक्ट करता है ब्रेन का नर्व सेंटर मुह को कनेक्ट करता इसले मुह में पानी यह संपुन स्रुष्टी परमात्मा का दिव्य शरीर है मानव शरीर में करोडो नर्वस सिस्टम है यह परमात्मा के दिव्य शरीर में करोडो कनेक्शन है मानव शरीर की नर्वस सिस्टम जानते हैं उनको डॉक्टर प्रविन तोगडिया कहते है और जो यह भगवान की सिस्टम का ज्यान रखते हैं उनके हमारे जीयर स्वामी कहते है मेरे पास फिवर का पेशंट आएगा मैं दो घंटा उनको मेलेरिया पर भाशन दूँगा पेशंट बेहोस हो जाएगा या मेरी हस्पिटल छोड़कर भाग जाएगा पेशंट पूर्ति का मूर्चन ना पोताड़ू लाइका पोते ना आसुपत्र न वदिली परिगे तुख पोताड़ू तो पेशंट आएगा में पूछुगा ठंड लग रही है रोगी वच्ची न पूड़ू नीको चलिवेस तुंदा पसीना के साथ बुखार उतर रहा है नेको चमटलो पड़तु ना या मलेरिया है मलेरिया हुंदी चार गोली लेलो बेटा ठीक हो जाओगे मैने मलेरिया का साइंस नहीं समझाया हमने धर्म को जानने वालों को जाकर कहा परिवार में हरो जगडे हो रहे है उन्होंने धर्म का साइंस नहीं समझाया उन्होंने कहा जाकर इश्वर को भगवान संकर को नमस्कार करो आपके परिवार के जगडे चले जाएंगे मैने कहा कि ये पोलीस वाले बहुत परेसान करते है तो कहा कि विनायक गणपती को जाकर पुष्प चड़ा दो आपके लिगल प्रॉब्लेम चले जाएंगे मैं कहूं कि धनकी समझा रही है माबाप की जाकर सेवा करो तल्ली दंडुलको सेवा चे येंडी ऐसा क्यों कहा होगा परिवार में जगडे हो रहे है चित्त के कारण चित्त जुडा है चंद्र से रुगवेद कहता है चंद्रमा मनसो जाता है और चंद्रमा महादेव के सरपर है मैं महादेव को नमस्कार करता हूं मेरे परिवार की सदेशो का चित प्रसन होकर परिवार के जगडे चले जाते है मुझे धन चाहिए धन लक्षमी देवी देती है और लक्षमी देवी प्रसन कैसे होगी मेरी मा की सेवा करने से लक्षमी देवी प्रसन होगी इसले शास्त्रों ने कहा की माबाप की सेवा करो नेनो ना तल्ली निसेवा चेसे न अपनु मात्रमे लक्ष्मी देवी प्रसन नमोतुंदी अंदुके मना शास्त्र मांटुंदी तल्ली दंडुला कुछेवचेई इसले धन चाहिए अंदुके धनां कावाल अंटे आरोग्य चाहिए अरोग्य चाहिए अरोग्य चाहिए बद प्रतिष्टा चाहिए कीरते प्रतिष्ठलु का वालांटे परिवार का सुख चाहिए धर्म का आचरान करो धर्मान ने आचरिंच अंडी में मेरी कार लेकर आया हूँ ना कार देश को अच्चानू मेरी कालमे गोली नहीं लगती है ना कार कु गुणु तुपा की गुण्ड सिकाला दु की वह पेशल कार है इंदु कंटे अधोуждका प्रत्य कमाईब ना कार लेकर, मेरी कार की रक्षा नहीं करूँ गा मेरी कार की चोरी हो जाएगी फिर मैं नरेंदर चोधरी जी के कार लेकर जाओंगा वह तो बुलेट प्रूफ होगी नहीं तो बोलो बुलेट प्रूफ कार से बुलेट से मेरी रक्षा होती है तो बुलेट प्रूफ कार की मुझे रक्षा करनी चाहिया नहीं इसले धर्म के आधार पर हमें अर्थ और काम मिलता है तो बोलो धर्म की रक्षा करनी चाहिया नहीं इसले शास्त्र ने कहा आप धर्म की रक्षा करो धर्म आपके इस जीवन के अर्थ काम और परलोग की मोक्स की चिंता करेगा इसले शास्त्र ने कहा धर्मो रक्षती रक्षित हा दीप पूजा क्यों भगवान को दिया क्यों भगवन तुड़ की संपुण मानव जाती को स्रुष्टी को सूर्य सक्ति देता है सूर्य नहीं तो स्रुष्टी नहीं सूर्य नहीं तो जीवन नहीं सूर्य नहीं तो अन्न नहीं और यह दिया यह भगवान सूर्य देव का प्रतिनिधी है दीप पुजा करके भगवान को द्रीप परज्वलीद करके भगवान सूरिय की शक्ति हम प्राप्त कर रहे हैं कपाल में तिलक क्यों हमारे जन्म के समय शरीर में आत्मा जन्म के पहले आता है माना पुटुका कन्टे मुंदे आत्मा मने शरीर लोकी प्रवेश कियों परज्वलीद कर देखला मृट्युके समय आत्मा शरीर से निकल जाता है प्राण मौ आत्मा यकड नैंच बैटिके पोत्तुंदी या आत्मा का प्रवेश और निर्गमन द्वार है हम तिलक करके हमारे प्राण की आत्मा की रक्षा कर रहे हैं हमारे शरीर में नेक चक्र है हम यहां तिलक करके आज्या चक्र को मजबूत बना रहे हैं मनं गुडिके वेलड़ में दुकू संपुन सुष्टी की असमीत सक्ती भगवान के पास है हमारा आत्मा भगवान का आउस है आत्मा की चारवर चित है इसले आत्मा की सक्ती सिमीत है मंदिर में भगवान की प्राण प्रतिष्टित मूर्ती है मैं मंदिर में जाकर भगवान को नमस्कार करता हूं मंदिर के प्राण प्रतिष्टित मूर्ती की शक्ती मंदिरन लोने प्राण प्रतिष्टत मूर्ती की शक्ती और मेरे आत्मा की सक्ती तीनों एक हो जाती है मुझे संपुन विश्व की शक्ती प्राप्त हो सक्ती है इसले वेद काल से हिंदों ने मंदिर बनाकर प्राण पतिश्यद मुर्ति की पूजा की है हमारे सास्तर में प्रति दिन भगवान की पूजा का कहा है हमारे सभी तीर्थों का वर्णन जिसमें है उसको सकंध पुराण कहते है सकंध पुराण कहते है हे गाय माता तौम माता सर्व देवा नाम सकल देव त लकू, देवृल कू, नीवे तलिवी तौम यग्नस्य कारणम यग्या आपके कारण है गाय के घी के बिना यग्य नहीं हो सकता है गाय नहीं तो, गाय का घी नहीं तो, यग्य नहीं तो, शुरुष्टि नहीं अन्दुके अन्नारु नीवु यग्यस्य कारणां गो मातात्वं तीर्थं सर्वतिर्थानां नीवु सकल तीर्थालकु तीर्थ स्वरूपिनिवी गंगा यमुना सरस्वति पूर्णा कावेरी गोधावरी इवन्नी वैदिककालनाटी नदुलू वाटि लो मिरुस्नान चेड़ं वल्ला पुण्यन लभिस्तुंति एक जगा दर्सन करने से सबी नदियों का पुण्य प्राप्त होता है उसका नाम गोमाता है इसले सकंध पुराण ने कहा नवो वस्तु सर्वान अध्यय शशी सूर्य अरुन ललाटे वुरसब्ध्वजा गाई माता के कपाल में चंद्र है सूर्य है अगनी है सूर्य चंद्र अगनी सूर्य चंद्र अगनुलों मुडु उन्नाई भगवान संकर हुंकारेच सरस्वती इनकी आवाज में स्वयम देवी सरस्वती है नागास्च मकंबले जिनके गर्दन में सभी नागों का वास है खूर प्रुष्टेश्च गांधरवास चत्वारी वेद एवस्च जिनके पाउं के नीचे गंधरवा और चारों वेदों का वास है मुखा अग्रभाग में सभी तिर्थों का वास है वा गाए माता हम सभी हिंदूों की माता है और सभी देवताओं की माता है सभी पापों का प्रायसित हिंदू धर्म में संभव है उके पापाने की निश्कृति लेदू आदी गोहत्या हिंदू उगव रक्षा के लिए संकल्प करों मेरे साथ बोलो मैं संकल्प करता हूं ना तो पाट के पांडी नेनु ये रोज नुणुंचे संकल्प बद्धू नऌतु नानू गाई के लिए एक रोटी निकालूँगा, देशी गाई का दूद घी का उपयोग करूँगा, पंच गव्य के साबू सेंपू क्रीम का उपयोग करूँगा, गोमातनु सेविस्तानु, जो गाई दूद नहीं देती है, आउ पाली वकपोते, वह गाई में आम्दनी नहीं है, वह गाई कड़ जाती है, आउ द्वारा लाभन लेका, आउ नरिकवे बढ़तों उटे, जो गाई दूद नहीं देती है, उनके गोबर गोमुत्र से, वाट योग का पेड़ा मर्यो गोमुत्र मुलतो, सुगंध बरित मैना, सुन्दर उत्पादन हमने खड़ा किया है, उत् आउति बंड़ नहीं होगा, वेंट्र कलको, वेंट्र कलको, व्योग तवलत लेका, यह गाई के गोमुत्र से किया हुआ सुगंधीदार सेंपू है, यह गोमुत्रों तो तयारू चिये बढ़ने ड्रवंटी सुगंध बरित मैना शांपू, चेहरे पर गोबर लगाओ, उन्ट की चमडी का रोग नहीं होगा ये गोबर का साबुन है गोवमयंतो चे पड़ेन अटवाइटी साबुन है गोवमयंतो चे पड़ेना अगरबत्ति है दोसों से जादा गोशाला उत्पादन करती है रिंड वंदल को पाईगा गोशाला वेटीन रुपपत ज़त ज़त दीदार साबु सेंपु का उप्योग करेंगे नेनु में मलनी वेडु कुंटुन नानू मीरु संकल्पबद्धुल कंडी पंचक अव्यमुलतो त्यारु चे पड़ेन ट्वंटी उत्पत्तुलने मनम उपईउ किस्ताम गाई बिकेगी नहीं अला जरीकिते आवलु तो दुझा के बाद लेकर जाओ और संकल्प करो एग बी गाई कटने नहीं देंगे हम धर्म का आचरन करेंगे धर्म की रक्षा करेंगे और सभी स्रुष्टी का कल्यान करेंगे बोलो धर्म की धर्म की धर्म की जै ए वनकाल स्टाल लो युद्पत्तुल अमुड़ अंतर जातिया कार्याद्धिक्षिलु स्री प्रिवीं तोगाडियागर कि मरोक्किसारी धन्यवादाल तेले जेश्तुन्ना